नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel PV CLASSES में। आज हम ncert स्टार्ट करेंगे, तो आइए पढ़ते हैं class -7 th की ncert, पहला चैप्टर पादपों में पोषण। कक्षा 6 में आप पढ़ चुके हैं कि सभी जीवों के लिए भोजन आवश्यक है। आप यह भी पढ़ चुके हैं कि कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, विटामिन एवं खनिज भोजन के घटक हैं। भोजन के ये घटक हमारे शरीर के लिए आवश्यक हैं तथा इन्हें पोषक कहते हैं। जैसा कि हमने पढ़ा कि हमारे शरीर के लिए भोजन आवश्यक है और हमारे भोजन के आवश्यक घटक कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा और विटामिन है, विटामिन और खनिज हैं, इन्हें और इन्हें ही हम पोषक कहते हैं। सभी जीवों को भोजन की आवश्यकता होती है। पादप पौधे स्वयं के लिए भोजन बना सकते हैं, परंतु मानव सहित कोई भी प्राणी अपना भोजन स्वयं नहीं बना सकता। वे पादपों अथवा पादपों का आहार ग्रहण करने वाले जंतुओं से अपना भोजन प्राप्त करते हैं। अतः मानव तथा अन्य प्राणी प्रत्यक्ष अथवा परोक्ष रूप से पा-, पादपों पर निर्भर करते हैं। जैसा कि हमने पढ़ा कि पादप अपना भोजन स्वयं बनाते हैं, परंतु मानव और मानव सहित अन्य प्राणी पादपों पर निर्भर करते हैं। वो पादपों के द्वारा बनाए गए या उनसे प्राप्त भोजन को ही या पदार्थों को ही ग्रहण करते हैं। पादपों में पोषण की विधि। केवल पादप ही ऐसे जीव हैं जो जल, कार्बन डाइऑक्साइड एवं खनिज की सहायता से अपना भोजन बना सकते हैं। ये सभी पदार्थ अपने परिवेश में उपलब्ध होते हैं। जैसा कि हमने पढ़ा कि पादप अपना भोजन स्वयं बनाते हैं, तो पादप, पादपों को अपना भोजन स्वयं बनाने के लिए जल, कार्बन डाइऑक्साइड और खनिज की आवश्यकता होती है, जो उनके परिवेश में या उनके वातावरण में उपलब्ध होते हैं। पोषक पदार्थ सजीवों को शारीरिक संरचना, वृद्धि तथा क्षतिग्रस्त भागों के रखरखाव के लिए समर्थ बनाते हैं। जैसा कि हमने पढ़ा पोषक पदार्थ, पोषक पदार्थ क्या क्या पढ़े हमने, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, विटामिन, खनिज, ये सब हमने पढ़े। तो जो ये सब होते हैं, ये जो ये प-, पोषक पदार्थ होते हैं, ये हमारे शरीर को, स-, सजीवों के शरीर की संरचना को और बनाने के लिए, उनकी वृद्धि करने के लिए, क्षतिग्रस्त भागों के रखरखाव के लिए, जैव प्रक्रम, जैव प्रक्रमों के में आवश्यक ऊर्जा प्रदान करने के लिए होते हैं। सजीवों द्वारा भोजन ग्रहण करने व इसके उपयोग की विधि को पोषण कहते हैं। तो पोषक पदार्थों को सजीव भोजन के रूप में ग्रहण करते हैं और इस ग्रहण करने की प्रक्रिया को ही हम पोषण कहते हैं। पोषण की वह विधि जिसमें जीव अपना भोजन स्वयं संश्लेषित करते हैं, स्वयं पोषण कहलाते हैं। जैसा कि हमने पढ़ा कि पोषण हमारे शरीर के लिए या प-, या पा-, पादपों के लिए बहुत आवश्यक होता है। तो पोषण जो, जैसे कि पौधे अपना पोषण स्वयं बनाते हैं, अपना, अ, अपना भोजन स्वयं बनाते हैं, तो जो अपना भोजन स्वयं बना सकते हैं या स्वयं संश्लेषित कर सकते हैं, उन, उसे, उन्हें, उसे स्वपोषण कहते हैं। अतः ऐसे पादपों को स्वपोषी कहते हैं। जो पादप अपना भोजन स्वयं बनाते हैं, स्वयं पोषण करते हैं, तो उन पादपों को स्वपोषी पादप या स्वपोषी कहते हैं। जंतु एवं अधिकतर अन्य जीव पादपों द्वारा संश्लेषित भोजन ग्रहण करते हैं, उन्हें विषमपोषी कहते हैं। जैसा कि हमने पढ़ा, जंतु, कुछ अन्य जीव या पादप जो कुछ पादपों पर जो अपना भोजन स्वयं संश्लेषित करते हैं उन पर निर्भर करते हैं, जो दूसरों पर निर्भर करते हैं, जो अपना भोजन स्वयं नहीं बना सकते, जो स्वयं पोषण नहीं कर सकते, उसे उन्हें विषमपोषी कहते हैं। अब हम पूछ सकते हैं कि पादपों की खाद फैक्ट्री कहाँ स्थित है? क्या भोजन पादप के सभी भागों में निर्मित होता है अथवा केवल कुछ विशेष भागों में? पादप अपने परिवेश से कच्ची सामग्री किस प्रकार प्राप्त करते हैं? खाद फैक्ट्री तक, तक उनका स्थानांतरण किस प्रकार होता है? प्रकाश संश्लेषण, पादपों में खाद संश्लेषण का प्रक्रम। पत्तियां पादप की खाद फैक्ट्रियां हैं। जैसा कि हमने पढ़ा, हमने कुछ ऊपर कुछ सवाल पढ़े, जैसे कि पादपों की खाद फैक्ट्री कहाँ स्थित होती है, तो तो हमारे पादपों की खाद फैक्ट्रियां पत्तियों में उपस्थित होती है। और पत्तियों में उपस्थित क्यों होती है? क्योंकि हमारे हमारे पादपों की जो खाद जो सामग्री होती है वो पत्तियों में बनाई जाती है। अतः सभी कच्चे पदार्थ पत्तियों तक पहुंचने चाहिए। मृदा में उपस्थित जल एवं खनिज लवण खनिज जड़ मूल द्वारा अवशोषित किए जाते हैं। जैसा कि हमने पढ़ा कि पत्तियों में पत्तियों में खाद फैक्ट्रियां होती हैं, पादपों की खाद फैक्ट्रियां होती हैं। तो जितना जितने भी खनिज है या कच्चे कच्चे पदार्थ है उन्हें पत्तियों तक पहुंचाया जाता है ताकि खाद सामग्री बनाई जा सके, पादपों के लिए उपयोगी खाद सामग्री बनाई जा सके। तो कुछ आ, आ, मात्रा में जैसे कि मृदा के द्वारा जल और खनिज कुछ जमीन से, मिट्टी से अवशोषित किए जाते हैं और उन्हें तने के द्वारा पत्तियों तक भेजा जाता है तथा तने के माध्यम से पत्तियों तक पहुंचाए जाते हैं। पत्ती की सतह पर उपस्थित सूक्ष्म रंध्रों द्वारा वायु में उपस्थित कार्बन डाइऑक्साइड प्रवेश करती है। जैसे कि हमने पढ़ा, पत्तियों पर छोटे छोटे रंध्र होते हैं जो जिन्हें सूक्ष्म रंध्र हम बोलते हैं, तो उनके द्वारा उन, उन सूक्ष्म रंध्रों द्वारा कार्बन डाइऑक्साइड पत्तियों में प्रवेश करती है। कोशिकाएं, आपने देखा है कि इमारतें ईंट ईंटों से बनती हैं, इसी प्रकार सजीवों का शरीर सूक्ष्म इकाइयों से बनता है जो कोशिकाएं कहलाती है। जैसे कि हमने जैसे कि हम जानते हैं कि अगर हम कोई इमारत बनाते हैं तो उसमें बहुत सारी ईंटें लगती है, छोटी छोटी ईंटों से मिलकर एक पूरी इमारत बनती है। उसी प्रकार जैसे सजीवों का जो शरीर है वो छोटी छोटी इकाइयों से मिलकर बना है, उन छोटी छोटी इकाइयों को कोशिका कहते हैं। कोशिकाओं को सूक्ष्मदर्शी द्वारा देखा जा सकता है। जैसे कि अगर हम उन कोशिकाओं को देखना चाहते हैं तो हम उन्हें सूक्ष्मदर्शी की सहायता से देख सकते हैं। कुछ जीव मात्र एक कोशिका के बने होते हैं। कोशिका एक पतली बाह्य संरचना द्वारा घिरी होती है जिसे कोशिका झिल्ली कहते हैं। जैसे कि हमने पढ़ा कि कुछ जीव है वो कोशिका कोशिका के बने होते हैं और उन कोशिकाओं के बाहर एक संरचना होती है, उस संरचना को हम कोशिका झिल्ली कहते हैं। इसमें केंद्र में स्थित एक सुस्पष्ट संरचना भी होती है जो केंद्र कहलाती है। तो कोशिका के केंद्र में एक साफ क्लियरली दिखाई देने वाली एक संरचना होती है जिसे हम केंद्रक कहते हैं। केंद्रक चारों ओर से जेल के समान एक पदार्थ से घिरा होता है जिसे कोशिका द्रव कहते हैं। तो कोशिका के अंदर एक केंद्र में एक साफ दिखाई देने वाला एक केंद्रक होता है और उस केंद्र के चारों तरफ, वो चारों तरफ से एक जेली, एक लिक्विड से घिरी हो, घिरा हुआ होता है, वो उसे कोशिका द्रव कहते हैं। यह रंध्र रंध्र द्वार कोशिकाओं द्वारा घिरे होते हैं। जैसा कि हमने पढ़ा कार्बन डाइऑक्साइड पत्ती में उन छोटे-छोटे रंध्रों के द्वारा प्रवेश करती है, तो वो रंध्र द्वार कोशिकाओं के द्वारा घिरे हुए होते हैं। उन, उसके, उन रंध्रों के चारों ओर द्वार कोशिकाएं होती हैं। ऐसे ऐसे छिद्रों को रंध्र कहते हैं। जल एवं खनिज वाहिकाओं द्वारा पत्तियों तक पहुंचाए जाते हैं। ये वाहिकाएं नली के समान होती हैं। जैसा कि हमने पढ़ा था कि मिट्टी से, मृदा से हमारे पादप खनिज और जल का अवशोषण कर तने के द्वारा पत्तियों तक पहुंचाते हैं। तो तना उस, उन, उस जल और उन खनिजों को एक वाहिका, एक नली के समान एक संरचना होती है जिसे वाहिका बोलते हैं, उस वाहिकाओं के द्वारा पत्तियों तक जल और खनिज को पहुंचाते हैं तथा जड़, तना, शाखाओं एवं पत्तियों तक फैली होती है। यह पूरे पादप में उसके हर भाग में फैली होती हैं। ये वाहिकाएं जो नली के समान होती हैं। पोषकों को पत्तियों तक पहुंचाने के लिए वाहिकाएं एक सतत मार्ग अपना मार्ग बनाती हैं। पादपों में पदार्थों के परिवहन के विषय में आप अध्याय सात में पढ़ेंगे। जैसा कि हमने पढ़ा कि जो पोषक पोषक होते हैं, जैसे कि वो खनिज और वो जल जो मृदा से अवशोषित किया है हम, हमारे पादपों की जड़ों ने, वो एक सतत मार्ग बनाते हुए वाहिकाओं वाहिकाओं के द्वारा एक सतत मार्ग बनाते हुए पत्तियों तक जाते हैं। पत्तियों में एक हरा वर्णक होता है जिसे क्लोरोफिल कहते हैं। क्लोरोफिल सूर्य के प्रकाश, सौर प्रकाश की ऊर्जा का संग्रहण करने में पत्ती की सहायता करता है। जैसा कि हमने पढ़ा कि पत्तियों के अंदर एक हरा वर्णक होता है और उस, उस हरे वर्णक को हम क्लोरोफिल बोलते हैं और वो क्लोरोफिल क्लोरोफिल पादपों में, उस पत्ती में सूर्य के प्रकाश को, सूर्य के प्रकाश से जो ऊर्जा होती है उसको ग्रहण करने में पत्ती की सहायता करता है। इस ऊर्जा का उपयोग जल एवं कार्बन डाइऑक्साइड के ऑक्साइड से खाद्य संश्लेषण में होता है। तो जैसा कि हमने पढ़ा कि जो क्लोरोफिल की सहायता से जो सूर्य से आने वाले प्रकाश से जो ऊर्जा ग्रहण की गई है, उस उस ऊर्जा के, उस ऊर्जा की सहायता से जल और कार्बन डाइऑक्साइड का के मतलब जल और कार्बन डाइऑक्साइड से वो भोजन बनाया जाता है पत्ती में, उस ऊर्जा का उपयोग कर, उस ऊर्जा की आवश्यकता होती है पत्तियों को ताकि वो अपना जल और कार्बन डाइऑक्साइड की सहायता के, के साथ भोजन बना सके। क्योंकि खाद्य संश्लेषण सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में होता है, इसलिए इसे प्रकाश संश्लेषण कहते हैं।
और जैसा कि हमने पढ़ा, खास संस, खास संश्लेषण सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में होता है। मतलब जब सूर्य का प्रकाश होता है तभी इनका पौधों में भोजन बनता है, उनकी पत्तियों में ये भोजन बनता है, ये प्रकाश की उपस्थिति में बनता है, सूर्य से आने वाले प्रकाश की उपस्थिति में बनता है, इसलिए इसे प्रकाश संश्लेषण कहते हैं। अतः हमने देखा कि क्लोरोफिल सूर्य का प्रकाश, कार्बन डाइऑक्साइड एवं जल प्रकाश संश्लेषण के लिए आवश्यक है। जैसा कि हमने पढ़ा है कि सूर्य का प्रकाश, क्लोरोफिल, कार्बन डाइऑक्साइड, जल, ये सब प्रकाश संश्लेषण की जो एक विधि होती है, जो एक प्रक्रिया होती है, उसके लिए आवश्यक होता है। और प्रकाश संश्लेषण की एक विधि होती है। प्रकाश संश्लेषण की विधि से हमारा तात्पर्य है कि प्रकाश के, सूर्य के प्रकाश, सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में पत्तियों में, पादप के पत्तियों में जो भोजन बनता है वो सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में बनता है, इसलिए इसे प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया बोलते हैं। इस पृथ्वी पर यह एक अद्वितीय प्रक्रम है। जैसा कि हमने पढ़ा ये पूरे पूरे पृथ्वी पर ये एक इकलौता, एक इकलौती प्रक्रिया है। पत्तियों द्वारा सौर ऊर्जा संग्रहित की जाती है एवं पादप में खाद के रूप में संचित हो जाती है। जैसा कि हम पढ़ चुके हैं ऑलरेडी, ये पत्तियों द्वारा पत्तियां सूर्य के प्रकाश को, सूर्य के प्रकाश से ऊर्जा संग्रहित करती हैं और उसकी उपस्थिति में भोजन बनाती हैं। कहते सभी जीवों के लिए सूर्य ऊर्जा का चरम स्रोत है। जैसे कि हम पढ़ चुके हैं, तो सभी जीवों के लिए सूर्य का प्रकाश बहुत बहुत महत्वपूर्ण है। क्या आप कल्पना कर सकते हैं कि प्रकाश संश्लेषण नहीं होगा तो क्या होगा? प्रकाश संश्लेषण ना होने की स्थिति में खाद्य उपलब्ध उपलब्ध नहीं होगा। सभी जीवों का अस्तित्व प्रत्यक्ष तथा अथवा परोक्ष रूप से पादपों द्वारा निर्मित भोजन पर निर्भर करता है। इसके अतिरिक्त सभी जीवों के लिए परमावश्यक ऑक्सीजन भी प्रकाश संश्लेषण के द्वारा निर्मित होती है। प्रकाश संश्लेषण की अनुपस्थिति में पृथ्वी पर जीवन की कल्पना असंभव है। प्रकाश संश्लेषण के दौरान पत्ती की क्लोरोफिल युक्त कोशिकाएं सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में कार्बन डाइऑक्साइड एवं जल से कार्बोहाइड्रेट का संश्लेषण करती है। जैसा कि हमने पढ़ा कि क्लोरोफिल युक्त जो कोशिकाएं होती हैं वो सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में कार्बन डाइऑक्साइड एवं जल से भोजन बनाती हैं और उस भोजन को कार्बोहाइड्रेट कहते हैं। और इस प्रक्रम को एक समीकरण द्वारा दर्शाया गया है, जैसा कि आप देख सकते हैं। कार्बन डाइऑक्साइड प्लस जल, सूर्य का प्रकाश की उपस्थिति और नीचे क्लोरोफिल, तो बनता है कार्बोहाइड्रेट जो हमारे पादपों का भोजन है, प्लस ऑक्सीजन जो पादपों से हमें प्राप्त होती है। इस प्रक्रम में ऑक्सीजन निर्मुक्त निर्मुक्त होती है, कार्बोहाइड्रेट अतंत पत्तियों में मंड स्टार्च के रूप में संचित हो जाते हैं। जैसा कि हमने पढ़ा कि कार्बोहाइड्रेट प्लस जल सूर्य के प्रकाश की और क्लोरोफिल की उपस्थिति में कार्बो कार्बन डाइऑक्साइड प्लस जल सूर्य के प्रकाश और क्लोरोफिल की उपस्थिति में कार्बोहाइड्रेट प्लस ऑक्सीजन बनाते हैं। तो कार्बोहाइड्रेट को वो स्टार्च के रूप में संचित कर लेते हैं, क्योंकि कार्बोहाइड्रेट उनका भोजन है और ऑक्सीजन को वो बाहर निकाल देते हैं, इसीलिए हमें पादपों से ऑक्सीजन मिलती है। पत्ती में स्टार्च की उपस्थिति प्रकाश संश्लेषण प्रक्रम का संपन्न होना दर्शाता है। तो जैसे कि हमने पढ़ा पत्तियों में जो स्टार्च, तो स्टार्च क्या है? वो कार्बोहाइड्रेट जो कार्बन डाइऑक्साइड प्लस जल, कार्बन डाइऑक्साइड प्लस जल सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में और क्लोरोफिल की सहायता से जो कार्बोहाइड्रेट प्लस ऑक्सीजन बनाता, तो उस कार्बोहाइड्रेट को ही स्टार्च के रूप में परिवर्तित करके पादप अपने भोजन के रूप में संचित करते हैं। और उस स्टार्च का संचित होना, उसका तात्पर्य है कि प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया संपन्न हो चुकी है, समाप्त हो चुकी है। स्टार्च भी एक प्रकार का कार्बोहाइड्रेट है, जैसा कि मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ। पत्तियों के अतिरिक्त पादपों के दूसरे हरे भागों जैसे कि हरे तने एवं हरी शाखाओं में भी प्रकाश संश्लेषण होता है। जैसा कि हमने पढ़ा, पत्तियों के अतिरिक्त भी, पत्तियों के अलावा भी पादपों के जो दूसरे अन्य भाग है, जैसे तने हो गए और अन्य हरी शाखाएं हो गई, उन सब में भी प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया होती है। मरुस्थलीय पादपों में बाष्पोत्सर्जन द्वारा जल क्षय को कम करने के लिए पत्तियां शल्क अथवा शूल रूपी हो जाती हैं। इन पादपों के तने हरे होते हरे होते हैं जो प्रकाश संश्लेषण का कार्य करते हैं। जैसा कि हमने पढ़ा कि मरुस्थलीय पादपों में <coughs> बाष्पोत्सर्जन और जल क्षय को कम करने के लिए शल्क और शूल रूपी हो जाती हैं पत्तियां पादप। तो इन पादपों के तने हरे होते हैं। इन पादपों के तने हरे क्यों होते हैं? क्योंकि इन पादपों के तनों के द्वारा ही प्रकाश संश्लेषण का कार्य किया जाता है। देखिए आगे बढ़ते हैं। एक ही प्रकार के पादपों के दो गमले लीजिए, एक को अंधकार अथवा काले बक्स में बेहतर घंटों के लिए रखिए तथा दूसरे को सूर्य के प्रकाश में रखिए। दोनों पादपों की पत्तियों में आयोडीन परीक्षण उसी प्रकार कीजिए जैसे आपने कक्षा छह में किया था। अपने अवलोकनों को नोट कीजिए। अब उस गमले को जिसे आपने अंधकार में रखा था तीन से चार दिनों के लिए सूर्य के प्रकाश में रख दीजिए तथा पुनः इसकी पत्ती पर आयोडीन परीक्षण कीजिए। अपने परीक्षण अपनी नोटबुक में लिखिए। हरे हरी पत्तियों के अतिरिक्त अन्य वर्ण रंग की पत्तियों में भी क्लोरोफिल होता है, परंतु इन पत्तियों में उपस्थित लाल, भूरे अथवा अन्य वर्णक क्लोरोफिल के हरे रंग का प्रसाधन कर देते हैं।
अर्थात हमने जैसा कि पढ़ा, हरी पत्तियों में, हरी पत्तियों के अतिरिक्त भी अन्य वर्णक होते हैं, जैसे कि लाल, भूरे और अन्य अन्य रंग के, परंतु ये सब हरे रंग का प्रच्छादन कर देते हैं या उन्हें, या ये कह सकते हैं कि उसे ढक लेते हैं, अर्थात ढक लेते हैं। इन पत्तियों में प्रकाश संश्लेषण होता है, तो इन पत्तियों में भी प्रकाश संश्लेषण होता है। आपने गीली दीवारों पर तालाब अथवा ठहरे हुए जलाशय में हरे अवपंकी काई जैसे पादप देखे होंगे। ये सामान्यतः कुछ जीवों की वृद्धि के कारण बनते हैं, जिन्हें शैवाल कहते हैं। जैसा कि हमने पढ़ा और जैसा कि हमने देखा भी होगा, जो तालाब होते हैं या जो पुराने जो जलाशय होते हैं जिनमें काफी टाइम से पानी भरा है, या गांव में देखा होगा कि आ, कुछ कुएं होते हैं जिनके ऊपर एक हरा हरा सा एक पदार्थ एक जम जाता है, उसे काई बोलते हैं, सभी जानते होंगे। तो वो कुछ कुछ जीवों की वजह से, उनमें कुछ जीवों की वृद्धि के कारण वो बनता है और उन ऐसे जीवों को शैवाल कहते हैं। चलिए दोस्तों, आगे हम कल पढ़ेंगे।